हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लर्न करेंगे एक ग्रामर का टॉपिक जिसका नाम है कॉमन एरर्स। इसके अंदर बहुत सारे टॉपिक्स आते हैं। अब हम एक एक को करके इन सभी को लर्न करते जाएंगे, सीखते जाएंगे। जो फर्स्ट टॉपिक है वो है error in use of noun. Noun के प्रयोग करने में जो एरर होती है उसकी एक्सरसाइज। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे सेंटेंसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं ये। और ये डिस्टेंस जो एजुकेशन है b.a 3rd year उसके सिलेबस के टॉपिक्स हैं ये। My trouser is tight at the waist. My trouser, trouser होता है पायजामा, और उसको हमेशा कैसा नाउन माना जाता है? प्लूरल। प्लूरल माना जाता है, लेकिन जो वर्ब यूज़ की है इन्होंने वो इज़ की है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? Are. My scissors needs sharpening. कैंची होती है, कैंची के टू पार्ट्स होते हैं, इसको भी प्लूरल मानते हैं, प्लूरल नाउन होता है ये भी। तो ये जो वर्ब यूज़ की है ये सिंगुलर के अकॉर्डिंग यूज़ की है, तो नीड्स का क्या बन जाएगा? अकेला need. The gang was arrested by the police. The gang है वो कलेक्टिव नाउन है और हमेशा जो गैंग है वो भी प्लूरल होता है, लेकिन यहाँ पर जो वर्ब यूज़ की है वो आप देख पा रहे होंगे वोज है, तो वोज की जगह पर क्या आ जाएगा? Were. What are the news. News जो नाउन है वो भी सिंगुलर है, तो आर की जगह पे क्या हो जाएगा? Is. नेक्स्ट है Sheila's friend's father is a teacher of some distinction. अब आप देख पा रहे होगे शीलाज के भी अपोस्ट्रोफी लगा दिया, फ्रेंड्स के भी। हम डबल अपोस्ट्रोफी एक साथ यूज़ नहीं कर सकते, तो ये करेक्ट किस तरह से होगा? The father, the father of Sheila's friend, the father of Sheila's friend. एक अपोस्ट्रोफी यूज़ करेंगे हम सिर्फ, और जो पहले वाला है उसको हम दा से और ऑफ से जोड़ देंगे। The father of Sheila's friend. Lives of the poets are written by doctor Johnson. Lives of the poets ये एक बुक का नाम है, और जो एक बुक होती है वो सिंगुलर होगी, तो आर का हम यूज़ नहीं करेंगे, इसकी जगह पे क्या यूज़ होगा? इज़ का। This books shop cater to my needs. अब हम देखें तो यहाँ पे कोई भी है उसको बुक्स शॉप नहीं कहते, हमेशा क्या कहते हैं? कोई किताबों की दुकान है उसको हम कहते हैं बुक शॉप। एक है तो बुक शॉप और ज़्यादा है तो बुक शॉप्स। अब दिस लगाया है तो वहाँ पर हमें यूज़ करना चाहिए book shop, this book shop. और यहाँ पर जो वर्ब लगनी चाहिए वो लगनी चाहिए या तो केटर्स हो जाएगा अगर सिंगुलर लिखेंगे तो, और अगर वर्ब को हम एज इट इज़ लिखेंगे तो ये हो जाएगा these. These, this का प्लूरल क्या होता है? These. These book Shops cater to my need. How can we remain indoors in a fine weather like this? इसमें जो इंडोर है उसका हो जाएगा इंडोर्स। नेक्स्ट है the rich is bereft of love and sympathy. The rich का मतलब यहाँ पर द रिच जो है वो जितने भी रिच लोग हैं सभी को दिखा रहा है, सभी की तरफ संकेत कर रहा है। तो इसके द रिच, इसमें सभी रिच आ गए तो जो वर्ब है वो सिंगुलर कैसे आ सकती है? जब ये जितने भी रिच है, अमीर लोग हैं, उनको डिनोट कर रहा है, तो यहाँ पे इज की जगह पे आर आ जाएगा। Much need to be done, आपने देखा होगा कि एक होता है मैनी और एक होता है मच। ये मैनी जो नंबर के लिए यूज़ किया जाता है और मच जो है वो क्वांटिटी के लिए यूज़ किया जाता है, माप के लिए यूज़ किया जाता है। तो मच सिंगुलर माना जाता है, मच के साथ जो नीड है उसमें एस और लग जाएगा क्योंकि संख्या नहीं है और ये हमेशा जो मच है वो सिंगुलर वर्ब लेता है। All my son in laws are very brilliant and smart. अब सन इन लॉज का ये प्लूरल बना रखा है, ये रॉन्ग बना रखा है क्योंकि इसका बनेगा सन्स इन लॉ। अगर हम इस तरह वाले जो वर्ड्स होते हैं और उनको हम प्लूरल बनाएं तो यहाँ पर जो आता है वर्ड उसके आगे एस लगता है। जैसे ब्रदर इन लॉ बनाएं तो ब्रदर्स इन लॉ लगेगा, सिस्टर इन लॉ लगाएं का अगर प्लूरल बनाना हो तो सिस्टर्स इन लॉ बन जाएगा। ध्यान रहिए ये बातें। I found the sheeps grazing in the valley. Sheep, ये जो शिप होती है भेड़, ये कभी भी प्लूरल में यूज़ नहीं होता, इसके आगे कभी भी एस नहीं हो, नहीं होता, चाहे वो एक भेड़ हो चाहे कई हो, अकेला शिप ही आता है। The police is investigation investigating the case. Police भी प्लूरल होगा तो प्लूरल में हम आर लगा देंगे हम यहाँ पे। The innocent often suffers while the guilty enjoys himself. ये <clears throat> नाउन बनाने, एडजेक्टिव से नाउन बनाने का एक तरीका होता है। इनोसेंट का मतलब जितने निर्दोष होते हैं वो, द इनोसेंट जितने निर्दोष हैं वो सभी। अब हम देखेंगे वर्ब, वर्ब लगा रखी है कैसे सिंगुलर वाली, जबकि द इनोसेंट का मतलब जितने निर्दोष हैं वो सारे, तो इसका जो एस है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। वाइल द गिल्टी, और जो अपराधी हैं वो एंजॉयज, दोबारा से सिंगुलर की वर्ब लगाई तो इसका एस भी हम रिमूव कर देंगे, बस यही मिस्टेक है इसमें। The sister of Miss Kiran is very good at cooking, ये इसका प्लूरल बन, सॉरी इसका बना रखा है इसमें पजेसिव केस। इसका पजेसिव कोई भी अगर सजीव सजीव ह्यूमन बींग्स हैं, व्यक्ति हैं, उनका अगर हमें पजेसिव बनाना पड़े तो हम अपोस्ट्रोफी एस लगा के बनाते हैं। जैसे the sister of Miss Kiran, ये गलत है, इसका क्या होगा, मिस Kiran sister, Miss Kiran's sister is very good at cooking. Next है the news I have just received seem incredible. News है वो हमेशा कैसे सिंगुलर ट्रीट किया जाता है, जो वर्ब आएगी वो भी सिंगुलर आएगी, सीम के साथ एस और लग जाएगा। He gave me many advices to improve my conduct. Advice सलाह होती है लेकिन इसको हम काउंट नहीं कर सकते तो मैनी डिलीट हो जाएगा। He gave me a lot of, he gave me a lot of advice और एस भी कभी भी नहीं लगता। He gave me a lot of advice to improve my conduct. The police has arrested the thief. इसमें आप समझ ही गए होंगे कि हैज़ की जगह पुलिस, इससे पहले भी सेंटेंस में आया था, हैज़ की जगह हैव हो जाएगा। Riches has wings. Riches पहले भी पढ़ चुके हो, हैज़ की जगह पे क्या आ जाएगा, have. This premises looks very small. Premises जो है वो हमेशा प्लूरल होता है और प्रीमिसेस के साथ जो लगाया है वो लुक्स के साथ जो ऐसे लगा है वो रिमूव हो जाएगा। Mother in law should love their daughter in laws. पहले वाले सेंटेंस में हम पढ़ के आए हैं, ये एस यहाँ पे गलत है, ये मदर्स के साथ लगेगा और ये एस भी यहाँ से रिमूव होके डॉटर्स के साथ लग जाएगा। There are seven women teachers in our college. Teachers तो ठीक, लेकिन अगर हम इस वर्ड की बात करें तो इसका मतलब होता है सिंगल, सिंगुलर, और अगर हम इसकी बात करें ये होता है प्लूरल। ये इसकी प्रोनाउंसिएशन होती है वुमेन और इसकी प्रोनाउंसिएशन होती है विमेन, तो यहाँ पर टीचर्स के साथ विमेन आएगा। The committee is divided on the issue. Committee आप समझ पा रहे हो, कमेटी सिंगुलर नहीं होती, प्लूरल होती है, लेकिन कुछ एक वर्ड ऐसे होते हैं जो प्लूरल होते हैं और सिंगुलर दोनों ही तरह से ट्रीट किए जा सकते हैं वो, लेकिन यहाँ पर जो कमेटी है उसमें उनका अलग-अलग होना दिखाया गया है, तो यहाँ पे जो वर्ब आएगी वो प्लूरल आएगी। The committee are divided on the issue. तो ये थी एक्सरसाइज कि नाउन में कहाँ कहाँ पर हम एरर कर सकते हैं। आने वाली वीडियोस में हम एडजेक्टिव के बारे में, प्रेपोजिशन के बारे में, टेंसेस के बारे में और बहुत सारे टॉपिक ऐसे लर्न करेंगे। डिस्टेंस वाले स्टूडेंट्स इन वीडियोस को पक्का देखें क्योंकि उनके सिलेबस में ये है और सेंटेंस इन्हीं में से आते हैं।